Morning everyone, I hope आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आपको पता है कि हमने लास्ट वीडियो में क्या क्या डिस्कस किया था? हमने लास्ट वीडियो में ये डिस्कस किया था कि जो मिट्टी के स्तर कौन-कौन से होते हैं और मृदा परिच्छेदिका हम किसे बोलते हैं। तो ये सारे जो वर्ड थे, जो टॉपिक थे, हमने काफ़ी अच्छे पे अच्छे से उसको समझने की कोशिश करी थी। और आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं मृदा के प्रकार। जैसे कि आप सभी लोग वीडियो में भी देख पा रहे होंगे, आखिर जो मृदा के प्रकार होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और वो मृदा जो होती है वो किस प्रकार से बनती है, इसको काफ़ी अच्छे से हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। तो इसको वीडियो को देरी ना करते हुए हम लोग इसको स्टार्ट कर देते हैं। आपको पता है कि मृदा जो होती है वो कैसे बनती है, जो मिट्टी होती है उसका जन्म कैसे होता है नहीं पता, तो वीडियो किस लिए बन रही है, आइए इसको जानने की हम लोग कोशिश करते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे जो शैल है, ठीक है, शैल जो चट्टान होते हैं, ठीक है, उनका अपक्षय है, ठीक है। तो आप देखेंगे उनको जो उनका जो वेदरिंग होता है, आप विभिन्न प्रकार के उनके कारक होते हैं। और जो हमारी वायुमंडल में स्थित हवा होती है, आपको पता है जो हमारी वायुमंडल में स्थित होते हैं कि हवा है, पानी है, नदियां हैं, तो उनका अपक्षय करती हैं और उनको तोड़ देती हैं। अपक्षय का मतलब होता है तोड़ना, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। और जो छोटे-छोटे कणों में और नदियां क्या होता है, इनको छोटे-छोटे कणों में काट कर ले जाती हैं, तो क्या होता है, निर्माण होता है। और मिट्टी, और क्या होता है कि जो मिट्टी होती है ना उसको ह्यूमस मिलते हैं, क्या मिलते हैं, कार्बनिक पदार्थ मिलते हैं। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझना है। अगर मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा होगी ही नहीं तो क्या होगा कि मिट्टी उपजाऊ भी, भी नहीं होगी। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। तब मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ ही नहीं होंगे तो मिट्टी भी उपजाऊ नहीं होगी, तब मिट्टी उपजाऊ नहीं होगी तो पेड़ पौधे भी नहीं लगेंगे, और पेड़ पौधे नहीं लगेंगे तो हमारा अस्तित्व भी नहीं रहेगा। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझना है। आपको एक एक वर्ड को किसी अदर से एकदम रिलेट करना है, उसको फिर अदर से रिलेट करना है, और एक एक वर्ड को एक एक वर्ड से रिलेट करके आप इसकी पूरी डेफिनेशन को लर्न कर सकते हैं, आप इसकी डेफिनेशन को नोट कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, आप एक दूसरे से इसको रिलेट करके पढ़ेंगे तो आपके भी माइंड में काफ़ी अच्छे से फिट हो जाएगा। और बुक में, बुक का पढ़ा हुआ आप ज़्यादा देर तक याद नहीं रख सकते। बुक का पढ़ा हुआ आप क्या करेंगे, अगर मैं आपको इसी में से बिल्कुल पढ़ा देती हूँ कि मृदा के प्रकार क्या होता है, जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं कि ठीक है, जो शैलों का पक्ष होता है उसको विभिन्न बातों में निर्मित कर दिया जाता है। अगर मैं आपको भी चैप्टर की रीडिंग लगवा दूँ, चैप्टर की रीडिंग तो मैं खुद भी लगा सकती हूँ, आप लोग भी खुद लगा सकते हैं।
तो क्लासेस जो चलती हैं, ठीक है, तो उसका कुछ अलग बेनिफिट हम लोगों को होना चाहिए, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, क्योंकि रीडिंग हम लोग भी लगा सकते हैं, सब लोग रीडिंग लगा सकते हैं खुद, तो इसीलिए आपको काफ़ी एक दूसरे से रिलेट करके पढ़ना है इसको, जिससे कि आपके काफ़ी अच्छे से समझ में आए। और जो आप बुक में से पढ़ेंगे वो आपको ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रहेगा। अगर आप ऐसा होता है कि आप हाफ ईयरली एग्जाम दे रहे हैं, ईयरली एग्जाम दे रहे हैं, आप एट्थ क्लास का एग्जाम दे रहे हैं, नाइन्थ के दे रहे हैं, या फिर आप ग्रेजुएशन के ही दे रहे हैं मान लीजिए, तो क्या होगा कि आपने पढ़ा, पढ़ने के बाद में आप रिफ्रेशर में से पढ़ते हैं तो वो आप उतना ही पढ़ते हैं जितना आपको उसकी नीड होती है, जितना आपसे एग्ज़ाम रिक्वायर माँगता है कि आपसे जो बी के एग्ज़ाम है वो आपसे क्या रिक्वायर कर रहा है, उनकी क्या रिक्वायरमेंट है, वो आपसे क्या चाहता है कि जो आपका सब्जेक्ट है, आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आपके पास हिस्ट्री है, पॉलिटी है या फिर एजुकेशन है, जो भी है, आप उसको पढ़ेंगे, देन आप उसका एग्ज़ाम दियाएंगे। उसके बाद में आप लोगों से एक महीने बाद भी अगर एक भी क्वेश्चन पुटअप कर लिया जाए तो मे बी आप लोगों को नहीं पता होगा, एक दो क्वेश्चन आपको मुश्किल से याद रह पाएंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ऐसा पढ़ना है जो आपको लाइफ टाइम याद रहे, ठीक है। अगर नहीं भी याद रहे तो आप एक, एक एग्जाम्पल उसका याद आ जाए आपको, तो देन आपको पूरी डेफिनेशन उसकी याद आ जाए। तो आपको इस तरीके से NCERT को पढ़ना है, ठीक है। और NCERT को पढ़ें, आप पढ़ें, फिर आप छोटे बच्चों को पढ़ा सकते हैं, इससे आपकी जो थिंकिंग है वो भी डेवलप होगी और आपकी जो प्रैक्टिस है वो भी होती रहेगी। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। <coughs> तो चलिए अब हम इसको थोड़ा और जानने की कोशिश करते हैं। तो होता क्या है कि मैंने आपको बताया कि जो उसमें अगर मिट्टी में ह्यूमस नहीं होंगे तो वो उपजाऊ नहीं होगी, ठीक है। आप देखेंगे कि किसी मृदा में अगर बालू और चिकनी मिट्टी, ठीक है, अनुपात, तो क्या होगा उसमें एक तरीके से हम मूल शैल लेंगे, मूल शैल के ऊपर निर्भर करता है जिससे उसके जो कण होते हैं ना वो बनते हैं। चट्टानों पर बालू की जो मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है, अधिक मात्रा होती है उसकी। और आप यहाँ पे देखेंगे गाइस कि जो मिट्टी होती है, ठीक है, जो एक तरीके से मिट्टी की जो बारीकियाँ होती हैं वो तय करती हैं कि मिट्टी का जो प्रकार है वो क्या होगा। मिट्टी में जो ह्यूमस की मात्रा होती है, जो कार्बनिक पदार्थों की मात्रा होती है, वो ये तैयार करती है कि मिट्टी किस प्रकार की होगी और किस प्रकार से मिट्टी में बैक्टीरिया होंगे, ठीक है। और जो सभी प्रकार की जो मिट्टी में होते हैं वो बैक्टीरिया होते हैं, आपको ये भी काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। या फिर आप देखेंगे कि जो पादप होते हैं, केंचुआ आदि भी उसमें पाए जाते हैं, ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। ये सब मिट्टी के ही इम्पोर्टेंट अंग होते हैं कि उसमें केंचुआ होता है, और आप यहाँ पे भी आप सभी लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, जैसे कि बैक्टीरिया, पादप, मूल और केंचुए जैसे जीव भी मृदा के महत्वपूर्ण अंग होते हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है और काफ़ी अच्छे से आपको समझना है। देन आपको किसी अदर टॉपिक से या फिर किसी से भी आपको रिलेट करना है जिससे एकदम मैच कर रहा हो ये, ठीक है, टॉपिक आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है।
तो अब इसमें एक वर्ड आएगा कि बलुई, आखिर हम इसे क्या बोलते हैं? ये नया वर्ड, ये नया कौन सा वर्ड आ गया भाई? आखिर ये बलुई होता क्या है? आइए इसको जानने की हम लोग कोशिश करते हैं। आखिर ये जो वर्ड है ये इसका मतलब क्या होता है? तो गाइस आप देख पाएंगे कि जो बलुई है तो वो बालू से बना है, ठीक है, आप समझ पा रहे हैं, बलुई बालू से बना है। बालू इसका मतलब होता है कि ये मिट्टी, मिट्टी जो है ना, ये मिट्टी में बालू की जो उपस्थिति होती है ये सबसे ज़्यादा होती है। तो आप देखेंगे इस प्रकार की जो मिट्टी होती है वो रेगिस्तान या फिर उसके जो आसपास के इलाके होते हैं उस पर ही प्रेजेंट होती है। आपको ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे समझ लेना है। और आप देखेंगे कि जो बालू है उसमें काफ़ी मिट्टी में वो पाया जाता है। ये मिट्टी बहुत ही कम उर्वरक होती है। इसमें काफ़ी बड़े-बड़े एकदम ग-, आप देखेंगे इसमें काफ़ी बड़े-बड़े गट होते हैं। बलुई मिट्टी जो होती है ना वो हल्की हो जाती है और हवा उन्हें आराम से उड़ा के ले जाती है। That's mean हवा आराम से उड़ा के ले जाती है। अब कोई पत्ता है, ठीक है, आप पत्ते को लेंगे, पेड़ का कोई भी पत्ता है वो हल्का है, अब हवा आएगी उसको डायरेक्ट उड़ा के ले जाएगी, ठीक है। अगर अब जो हम हैं, ठीक है, अगर हमें, हम तो इतने अब आराम से काफ़ी अच्छे होते हैं, जो लोग पतले होते हैं क्या उन्हें हवा उड़ा के ले जाएगी? हम लोगों को हवा उड़ा के लेके जा सकती है? नहीं लेके जा सकती। हम लोग इतने हवा की तरह हवा में उड़ने वाले थोड़ी नहीं हैं, हम तो काफ़ी अच्छे हैं, हम लोग तो काफ़ी अच्छे से पौष्टिक आहार ग्रहण करते हैं, हम लोगों की बॉडी काफ़ी फिट है। अब तो बॉडी फिट है, हम लोग काफ़ी पौष्टिक, हमारे बॉडी में एनर्जी है, तो हम लोगों को कैसे उड़ा के लेके जाएगी? हम लोग कैसे उड़ पाएंगे? नहीं उड़ पाएंगे ना। इस तरीके से जो पत्ता है वो हल्का होता है, वो आराम से उड़ जाता है। उसी प्रकार से जो मिट्टी होती है वो भी आराम से उड़ जाती है। कैसे उड़ जाती है? हवा में उड़ जाती है। I hope ये आपको काफ़ी अच्छे से समझ आ गया होगा कि जो बलुई मिट्टी होती है आखिर वो क्या होता है। अब हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे जो मड़ुए मिट्टी होती है आखिर वो क्या होती है। इसमें आप देखेंगे बारीक कणों को का जो अनुपात होता है वो ज़्यादा होता है और इसमें बड़े कण जो होते हैं वो प्रेजेंट नहीं होते हैं, और इसमें जो छोटे-छोटे कण होते हैं वो इसमें अधिक मात्रा में वो इसमें प्रेजेंट होते हैं। किसमें प्रेजेंट होते हैं? मिट्टी में प्रेजेंट होते हैं। ये मिट्टी जल को बहुत ही एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा पकड़ कर रख पाती है। ये हल्की नहीं होती है और इसको हवा भी नहीं उड़ा के लेके जाएगी क्योंकि ये हल्की नहीं होती है और थोड़ी ही काफ़ी मात्रा में अगर थोड़ी ही मिट्टी है तो काफ़ी अधिक भारी लगती है और इसके कारण जो पेड़ पौधे हैं, जो फसल हैं वो भी सड़ जाते हैं। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से यहाँ पे समझने की कोशिश करनी है। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट रहता है इस टॉपिक को लेके तो आप उसको कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करें यहाँ पे टुमटी मिट्टी की, आखिर ये क्या होता है, आइए इसको भी हम लोग जानने की कोशिश करते हैं।
तो आखिर ये डुमटी मिट्टी आखिर होता क्या है? तो आप देखेंगे यहाँ पे जो बड़े और जो छोटे कण होते हैं वो एक तरीके से लगभग समान ही मिट्टी में प्रेजेंट होते हैं। ये जो डुमटी मिट्टी होती है ना, मृदा जो होती है, इसमें समान ही जो तत्व होते हैं प्रेजेंट होते हैं, कि बड़े भी होते हैं इसमें, बड़े कण भी होते हैं, छोटे कण भी होते हैं, तो समान रूप से लगभग एक ही समान होता है। और अब इनका जो वर्गीकरण हुआ वो बलुई और डुमटी मिट्टी के एक तरीके से जो मड़ में है मृदा का रूप में हुआ। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। मृदा में जो कण होते हैं, कणों के जो आमाप होता है, ठीक है, आप इसको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो उसके कणों, जो उसके गुण हुए पर बहुत ही एक तरीके से महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। अब क्या महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है आपको पता है? तो बालू के जो कण होते हैं ना गाइस, वो अपेक्षाकृत बड़े होते हैं और ये सभी आसानी से एक दूसरे से जुड़ नहीं पाते हैं। क्यों नहीं जुड़ पाते? बड़े होते हैं, इनके बीच में काफ़ी स्थान होता है और ये स्थान वायु से भरे होते हैं। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। और हम इसे कह सकते हैं कि जो बालू है वो स्वाभाविक है। क्या है? जो बालू है वो स्वाभाविक है। अब आप देखेंगे जो बालू है, जो बालू के कण हैं, तो कणों के बीच में जो स्थान है उसमें से जल की जो निकासी तेजी से हो जाती है। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। अब हम यहाँ पे जानने की कोशिश करें मृत्तिका, आखिर ये क्या होता है? चिकनी मिट्टी, ठीक है। चिकनी मिट्टी के जो कण होते हैं वो बहुत ही बारीक होते हैं। कैसे होते हैं? बहुत ही बारीक होते हैं और ये परस्पर जुड़े होते हैं। इनके बीच स्थान बहुत ही कम होता है। और जो चिकनी मिट्टी होती है ना, चिकनी मिट्टी में जो वायु कम होती है, तो क्या होगा कि आप देखेंगे कि जो चिकनी मिट्टी है वो एक उनके तरीके से उसके अंदर जो वायु है वो काफ़ी कम है, लेकिन ये भारी होती है क्योंकि इसमें जो पानी की मात्रा है वो ज़्यादा होती है। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट रह जाए <coughs> तो आप उसको कमेंट बॉक्स में क्लियर कर लेना। तो आखिर अब हम यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं मृदा के गुण, आखिर इसके गुण क्या-क्या होते हैं। आइए इसको समझने की हम इसमें कोशिश करते हैं। तो गाइस आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मृदा के पास काफ़ी सारे गुण होते हैं। मृदा में एयर स्पेस होता है, मृदा पानी को अवशोषित कर सकती है, मृदा जल का एक तरीके से अंश, कौन है गाइस, थोड़ा डिस्टर्ब हो गया। तो क्या होता है कि मृदा जल का अंतःस्रवण होता है और मृदा अपने में से ही होकर जल को आस एक तरीके से पास आउट कर सकती है।
ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। अब है कि मृदा में जल का अंतर्श्रवण की जो दर होती है वो किस प्रकार से होती है और इसकी जो दर होती है इसको हम किस प्रकार माप सकते हैं, ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। थोड़ा काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो आप इसको समझने की कोशिश करें यहाँ पे। अब आप देखेंगे जब भी कोई मिट्टी पानी को अवशोषित करती है तो कितने समय में करती होगी वो, तो इसे पूरे प्रक्रम को जब हम एक तरीके से डिवाइड करते हैं और डिवाइड करने के बाद मिट्टी द्वारा जो शोषण किया, अवशोषित हुई जो कुल मात्रा की जल होता है, ठीक है, उसे हमने डिवाइड कर दिया गया मिट्टी के द्वारा की गई जो मिट्टी के द्वारा ली गई जो कुल समय होता है। अब जो मिट्टी के द्वारा कुल समय हमने लिया तो उसे हम निकाल निकाल पाएंगे। किस तरीके से निकाल पाएंगे कि जो अंतःस्रवण की जो दर है उसको हम काफ़ी अच्छे से निकाल पाएंगे, ठीक है। और आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से यहाँ पे समझने की कोशिश करनी है। अब आप देखेंगे जो मड़वे मिट्टी होती है, ठीक है, मड़वे मिट्टी जो होती है तो मड़वे मिट्टी में जो अंतर्श्रवण की जो दर होती है वो कम होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो इसके कण होते हैं ना वो काफ़ी क्लोज होते हैं और पानी एक तरीके से नहीं बहने देते हैं। अब क्या हुआ, मैंने आपको बताया था जो मृत्तिका मिट्टी होती है उसके जो कण होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं और दूर भी होते हैं और उनके बीच स्थान भी होते हैं, ठीक है। जो डुमटी मिट्टी होती है तो उसके बीच स्थान होता है तो वो पानी आराम से वहाँ से निकल जाता है। लेकिन ये क्या हुआ, ये कण काफ़ी क्लोज हैं तो इसमें से पानी नहीं, ये लोग बहने नहीं देते हैं। अब जो मड़मय मिट्टी होती है वो पानी को पकड़ कर रखता है, ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। अब जब वो जो पानी को पकड़ के रखता है तो क्या होता है कि सॉरी मिट्टी को वो पकड़ के रखता है तो मिट्टी जो उसने पकड़ी, अब मिट्टी को पकड़ने के बाद क्या हुआ, जो फसल होती है, जो पेड़ पौधे होते हैं वो सड़ जाते हैं, गल भी जाते हैं और फसल जो होती है वो बेकार हो जाती है, ठीक है। और लोगों की मेहनत क्या होती है, लोगों की मेहनत बेकार चली जाती है। ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। अब ज़्यादा अब आपको समझना है बलुई मिट्टी। तो बलुई मिट्टी में जो अंतःस्रवण की जो दर होती है वो काफ़ी होती है, मतलब काफ़ी अच्छे से होती है। इसकी दर को हम कैसे कैलकुलेट कर पाएंगे, आपको पता है कि इसकी जो दर है हम उसको किस प्रकार से कैलकुलेट कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने एक तरीके से किसी नमूने में 200 ml मतलब 200 ml जल के जो अंतर्स्रवण है उसमें आपने 20 मिनट लगते हैं। कितने मिनट लगते हैं उसमें आपको 20 मिनट लगते हैं। तो आप इसमें देखेंगे कि जो अंतःस्रवण की जो दर है, ठीक है, इज इक्वल टू आपका एम एल हो गया प्लस आपका ठीक है, आप इसको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि ये हो गया। ठीक है, आप इज इक्वल टू आप लेंगे कि जल की जो मात्रा है मतलब एम एल और प्लस आपकी जो अंतःस्राव की जो अवधि है वो कितनी मिनट की है। अब देन आपने लिया, ठीक है, आपने इसको बट्टे में ले लिया। अब लेने के बाद आपने 200 सौ एम एल बट्टे आपने कितना कर दिया, 20 मिनट, क्योंकि इसमें आपकी अवधि पूछी गई है और जल की मात्रा पूछी गई है। अब जल की मात्रा एम एल मतलब 200, ठीक है, और मिनट कितनी 20। तो ये आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझ लेना है। अब आपका जो आंसर आएगा वो 10 एम एल मिनट आएगा। ठीक है, इसका आंसर पर मिनट और पर मिलीमीटर की दर से ये हम इसको काफ़ी अच्छे से इसको निकाल सकते हैं और इसका आंसर आपको मिल सकता है। आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। अगर आपको नहीं समझ आता है, कुछ भी डाउट्स रह जाते हैं तो आप उसको कमेंट बॉक्स में क्लियर कर लेना। और मैं आपसे हर वीडियो में यही बोलती हूँ और मैं बाबा यही रिपीट करती हूँ, आपको मन में कोई डाउट नहीं रखना है। आपकी जो भी प्रॉब्लम आ रही है स्टडी करने में या फिर कुछ भी समझने में, आप उस प्रॉब्लम को मुझसे शेयर करें, मैं आपको उसका सोल्यूशन बताऊंगी। लेकिन आपको उनमें कोई डाउट नहीं रखना है, आपको स्टडी काफ़ी अच्छे से करनी है। सो गाइस, आज के लिए इतना ही और आपको काफ़ी अच्छे से सारे टॉपिक क्लियर करने हैं। आज हमने यहाँ पे बात करी कि जो मिट्टी के प्रकार होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। मढ़ में मिट्टी होता है, ढुमटी मिट्टी होती है, मृत्तिका मिट्टी होता है, और जो मृदा के गुण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, और मृदा में अंतःस्राव की जो दर है उसको हम किस प्रकार से निकाल पाएंगे, और जो उसमें अंतःस्राव की जो दर होती है वो कौन सी मिट्टी में अधिक होती है और जिसमें नहीं होती है वो क्यों नहीं होती है, और आपकी जो बलुई मिट्टी है वो क्या होती है। हमने काफ़ी अच्छे से इसमें जानने की कोशिश करी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, हमने यहाँ पे ये जाना कि मिट्टी बनती कैसे है। आई होप आपको काफ़ी अच्छे से समझ आ चुका होगा, क्योंकि आज तक आप लोगों ने सिर्फ मिट्टी को देखा है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि मिट्टी आखिर बनती कैसे है। अब आपने इसको भी काफ़ी अच्छे से जान लिया, ठीक है। तो आप जो जो नई नई चीज़ें देखते हैं और आप इसको काफ़ी अच्छे से जानने की कोशिश करें, आखिर जो चीज़ है वो है क्या, वो किस तरीके से बनी होगी, ठीक है। तो आपको काफ़ी अच्छे से यहाँ पे समझ लेना है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रह जाए तो आपको उसको कमेंट बॉक्स में क्लियर कर लेना। और आज के लिए इतना ही, आप इसको काफ़ी अच्छे से पढ़ें। So guys, bye bye and take care. Thank you so much guys.